अब हम रिसर्च की जो हमने शुरू में कंपैरिजन्स किए थे एक मॉड्यूल में कि लेयर वाइज अगर देखा जाए तो हम रिसर्च को किन किन एंगल्स के साथ देखते हैं, उनमें से तीसरी चीज़ जो थी वो Methodological Choice है आपकी। आपने फ़िलासफ़ी को देखा, फिर आपने अप्रोच को देखा, अब आप Methodological Choice पे आ जाते हैं। Methodological Choice में हम तीन चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, quantitative methodologies, qualitative methodological choices और मिक्स मेथड। तीन अमूमी तरीके से हम इसको तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं जी। इनमें से भी जो क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव है ये कंपैरेटिवली ओल्ड ट्रेडिशन है, ये बहुत पुराने ज़मानों से ये वाली डिफ्रेंसिएशन जो है मेथोडोलॉजिकल तरीक़ों को देखा जाए तो इस लिहाज से ये दो डिफ्रेंसिएशंस पाई जाती हैं। बहुत रिसेंट टाइम्स में हमने मुख्तलिफ़ तरह के प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करने के लिए मिक्स मेथड अप्रोचेस का भी इस्तेमाल शुरू किया, और ये मिक्स मेथड अप्रोचेस जो हैं ये हैं रिसेंट डेवलपमेंट है, लेकिन आज की रिसर्च के अंदर ये शायद सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली इसकी चॉइस है जी। मेथोडोलॉजिकली लोग आप मिक्स मेथड स्टडीज़ पे ज़्यादा फोकस्ड हैं या तवज्जो करते हैं। हम इनको एक एक करके समझते हैं जी। इनमें से सबसे पहले अगर आप क्वांटिटेटिव रिसर्च को ले लीजिए और थोड़ा सा आपने जहन में बैकग्राउंड में ये रखना है कि हम इसको जो डिडक्टिव आपका की अप्रोच थी उसके साथ कनेक्ट रखेंगे। इसमें पहली खसूसियत क्वांटिटेटिव रिसर्च में ये होगी कि इसका डेटा जो है वो न्यूमेरिकल फॉर्म में कलेक्ट किया जाता है। कुछ डेटा सेट तो कुदरती तौर पे न्यूमेरिकल फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, मिसाल के तौर पे एज है, हाइट है, तो ये तो डेटा होता ही न्यूमेरिकल है। लेकिन जो डेटा न्यूमेरिकल शक्ल में नहीं नेचुरली पाया जाता, क्वांटिटेटिव रिसर्च में उस डाटे को भी न्यूमेरिकल फॉर्म में कोड करके कलेक्ट किया जाता है। मिसाल के तौर पे जैसे जेंडर है तो अमूमन मेल और फीमेल की जेंडर को हम, लेकिन जब इसकी डेटा कलेक्शन में आप चले जाते हैं तो इसका डेटा आपके पास जिस शक्ल में आएगा वो एम्पेरिकल फॉर्म से मुराद है। आपने कुछ कोड मेल के लिए सेलेक्ट किया होगा, कुछ कोड फीमेल को दिया होगा, फ़र्ज़ कर लें one for male two for female, तो कोडिंग कर रखी होगी और ये डेटा आपके पास न्यूमेरिकल फॉर्म में प्रोसेसिंग के लिए इकट्ठा होता है।
यानी आप उसकी जो एनालिसिस की, की प्रोसेसिंग है वो न्यूमेरिकल फॉर्म में करते हैं। अच्छा, इस इस ये डाटा इस शक्ल में आ जाएगा न्यूमेरिकल फॉर्म में, तो आप उन नंबर्स के ज़रिए से उस फिनोमेना को डिस्क्राइब करते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं, उससे कुछ प्रेडिक्शन कर सकते हैं, किसी फिनोमेना को कंट्रोल करके किसी और फिनोमेना का इफ़ेक्ट देख सकते हैं। तो क्वांटिटेटिव रिसर्चेज़ में अमूमी तौर पे डाटा न्यूमेरिकल शक्ल में आता है और इसको हम इस तरीके से इस्तेमाल करते हैं इन तमाम फंक्शंस को पूरा करने के लिए जो आपके सामने लिखे हुए हैं। सो, दूसरी एजम्पशन जो क्वांटिटेटिव रिसर्चेज़ में है वो है डिस्कवरिंग वाली। इसमें क्योंकि फिनोमेनाज ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे होते हैं, आप एक स्पेसिफिक सिनेरियो में उसको स्टडी करने जा रहे होते हैं, तो इसमें कॉन्सेप्ट ऑफ इन्वेंशन या क्रिएशन उस सेंस में नहीं है। इसमें हमेशा डिस्कवरिंग द फैक्ट वाला कॉन्सेप्ट है कि मौजूद हैं किसी शक्ल में, हम उन्हें फाइंड आउट कर रहे होते हैं, डिस्कवर कर रहे होते हैं, उन उनको हम इन्वेंट नहीं कर रहे होते, क्रिएट नहीं कर रहे होते। तो क्वांटिटेटिव रिसर्चर्स यूजुअली हम इसीलिए कहते हैं कि ये वेरिफिकेशन की स्टडीज़ होती हैं। चीज़ मौजूद होती है तो उसको वेरीफाई करते हैं, हम उसको हाइपोथाइज करते हैं, फिर उसको वेरीफाई करते हैं। तो ये डिस्कवरिंग से मुतल्लिक स्टडीज़ होती हैं सारी। Data are collected by measuring things. हम अमूमी तौर पे इसमें क्वांटिटेटिव स्टडीज़ में चीज़ों की परसेप्शन से ज़्यादा हम उनकी रियल मेजरमेंट्स के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं। किसी भी चीज़ को उसकी मेजर्ड फॉर्म में, यानी उसको किसी क्वालिटेटिव फॉर्म में नहीं चाह रहे होते, हम उसको किसी ना किसी क्वांटिफाइड नंबर की सूरत में रखना चाहते हैं और क्वांटिफिकेशन के लिए हम मेजर्स तरतीब देते हैं इसके अंदर, और जो क्वांटिफाइड नंबर हमारे पास आते हैं उनको फिर हम इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ तरह के कंपैरिजन्स के लिए, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के लिए, जिनके ज़रिए से फिर हम कंक्लूजन ड्रा करते हैं और कंक्लूजन भी ड्रा हम स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के ज़रिए से करते हैं। इन तमाम के पीछे जो कॉमन एलिमेंट आपको नज़र आता है वो वेरीफाइबिलिटी का है। यानी आप जो भी काम करें, क्वांटिटेटिव रिसर्च का फोकस ये है कि जो भी एविडेंस कलेक्ट करें, जो डेटा कलेक्ट करें, वो वेरीफाइबल होना चाहिए, एम्पिरिकल होना चाहिए और वेरीफाइबल होना चाहिए। वेरीफाइबिलिटी से मुराद ये है कि मैंने एक काम किया, अगर कोई दूसरा रिसर्चर चाहता है कि वो इसको कंफर्म करे कि जो मैंने किया ये ठीक था कि नहीं, और वो मेरे वाले ही प्रोसीजर्स को फॉलो करे, तो वो भी उन्हीं नंबर्स पे पहुंचेगा, उन्हीं एनालिसिस पे, उन्हीं कंक्लूजन्स पे पहुंचेगा जो मैंने किए थे। ये वेरीफाइबिलिटी से इसकी मुराद है।
हम इस डाटा सेट में पैटर्न्स को वर्कआउट करते हैं, एवरेजेस को वर्कआउट करते हैं, प्रेडिक्शंस करते हैं, जैसे मैंने पहले आपसे पिछली स्लाइड में भी अर्ज़ किया, ये तमाम इसके एनालिसिस कहलाते हैं। इसके पीछे एक और असम्पशन क्वांटिटेटिव रिसर्च के पीछे ही होती है कि दुनिया के जितने भी प्रोसेसेस हैं या असूल हैं, ये जिनके वजह से ये दुनिया गवर्न हो रही है, चल रही है, ये रिलेटिवली स्टेबल होते हैं और प्रेडिक्टेबल होते हैं। यानी ये बहुत अमूमी तौर पे जनरलाइजेबल होते हैं। इसके फिनोमिनाज जो हैं वो अगर आप एक दफ़ा स्टडी कर लें, उनको समझ लें, तो वो असूल फिर एट लार्ज उस तरह की तमाम चीज़ों के पीछे कारफरमा होता है। जनरलाइजेशन से इससे मुराद है, यानी आप यूँ समझ लें कि केस टू केस वेरिएशंस बहुत नहीं, कुछ ज़िंदगी के बुनियादी असूल हैं जिन पे ये कायनात खड़ी है और वो असूल जो हैं वो जेनेरिक हैं, वो काम करते हैं इस तरह से कि वो एक फिनोमेना अगर समझ आ जाए तो उसके पीछे के असूल जो हैं वो फिर मोर और लेस वही होते हैं, वो चेंज नहीं होते बहुत तेज़ी से, स्टेबल होते हैं और बहुत अरसे तक वो कारफर्म उसके पीछे उस अमल को समझने के लिए फ़ायदा मंद होते हैं, स्टेबल होते हैं, नज़र आते हैं। दुनिया के बारे में आप जितने, यानी वर्ल्ड के बारे में जिसको आप कायनात कह लीजिए, आप इसकी एक असम्पशन ये भी है कि जो कुछ है वो ऐसा नहीं कि एक आदमी ऑब्ज़र्व करे तो और तरह से नज़र आएगा और दूसरा करेगा तो और तरह से नज़र आएगा। क्वांटिटेटिव रिसर्च के पीछे अंडरस्टैंडिंग ये है कि ये स्टेबल फिनोमिनाज हैं, इनको करने का, रिसर्च करने का तरीका साइंटिफिक है और इसका मतलब ये है कि आप में से कोई भी अगर उस प्रोसेस ऑफ रिसर्च को फॉलो करेगा तो वो उसी नतीजे पे पहुंचेगा जिस नतीजे पे कोई दूसरा शख्स पहुंचता है जो उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करता है। यानी इसमें एलिमेंट ऑफ सब्जेक्टिविटी नहीं है। क्वांटिटेटिव रिसर्च की एक एक पीछे असम्पशन ये है कि जो कुछ ये करते हैं वो ऑब्जेक्टिव होता है अपने नेचर में, वो तब्दील नहीं होता वक्त के साथ। यानी वो बंदा बदल जाए तो ऑब्जर्वेशंस बदलती नहीं है। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब है जो रिसर्च कर रहा है उसका उसमें कोई रोल नहीं है। इररिस्पेक्टिव ऑफ रिसर्चर, जिस चीज़ को पढ़ा जा रहा है वो चीज़ सेम है, तो वो जो भी रिसर्चर उसको करेगा उसको वो वैसी ही नज़र आएगी। इनका एक प्राइम फोकस ऑब्जेक्टिविटी है। और नीचे जो मैंने लिस्ट बनाई है एग्जांपल्स की, ये अमूमन वो टाइप्स ऑफ रिसर्च हैं जो क्वांटिटेटिव रिसर्च के साथ जोड़ी जाती हैं कि क्वांटिटेटिव रिसर्चर जब रिसर्च करते हैं तो अमूमन वो डिस्क्रिप्टिव होती है, कोरिलेशनल होती है, एक्सपेरिमेंटल होती है, काजुअल कंपैरेटिव होती है, इस तरह की बहुत सारी इसमें जिनमें से चंद एक मिसालें मैंने आपके सामने रखी।